Hello friends, LGR study में आप सभी का स्वागत है। साथियों, आज जो है हम लोग class tenth math NCERT का prashnavali 1.3 और 1.4 दोनों ही पढ़ने वाले हैं, तो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्लास होने वाला है। मैं आपको बता दूं कि आज के क्लास से टोटल चार मार्क का क्वेश्चन आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा, क्योंकि आपको बता दूं मैं कि एक दशमलव तीन से एक क्वेश्चन दो मार्क का प्रत्येक साल पूछा ही पूछा जाता है, तो ये दो मार्क आपका एकदम हंड्रेड परसेंट कन्फर्म होने वाला है। और साथ ही साथ एक दशमलव चार नंबर जो आपका एक्सरसाइज है, इससे दो क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में ये दो मार्क का पूछा जाता है, तो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। अगर आप आज के क्लास को सीखते हैं, शुरू से अंत तक देखते हैं, तो ये चार मार्क आपके पॉकेट में आ जाएगा। ये चार मार्क आप आराम से क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक क्वेश्चन को बहुत ही शिद्दत के साथ, बहुत ही आराम से, कोई धरफरी नहीं है, सिंपली हम लोग जो है ये फोकस करेंगे कि कुछ भी हो जाए हमें सीखना है तो सीखना है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं, चीज़ों को सीखने समझने की कोशिश करते हैं। आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो आपके सामने आ चुका है। क्या पूछा जा रहा है कि सिद्ध कीजिए कि रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। अगर आप इससे पीछे का क्लास अगर आप देखे होंगे तो आप सभी को पता होगा कि रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या ही है। रूट दो है, रूट आपका तीन है, रूट पाँच है, रूट छः, रूट सात, रूट आठ, रूट दस, रूट ग्यारह, ये सभी के सभी जो संख्याएं हैं वो अपरिमेय संख्या हैं। लेकिन इस क्वेश्चन में फिर भी आपको पूछा जा रहा है कि सिद्ध करके दिखाओ कि रूट पाँच एक क्या है, अपरिमेय संख्या है। तो बहुत ही सिंपल है, हम लोग इस क्वेश्चन को बहुत ही सिंपल वे में, हम हम जानते हैं कि आप लोग ये जो चीज़ें हैं अलग-अलग गुरुजी से अलग-अलग जगह पे अलग-अलग तरीक़ा से पढ़े होंगे, लेकिन आज जो हम आपको तरीका बताने वाले हैं वो बहुत ही सिंपल होगा, बहुत ही आसान होगा। आप एक बार देखने के मात्र ही आप इसको बहुत ही अच्छा से याद रख पाएंगे, क्योंकि हमें चीज़ों को इस तरीक़ा से सीखना चाहिए कि वो ज़्यादा दिनों तक मेरे पास रह सके। ठीक, तो बहुत ही सरल भाषा में हम लोग पढ़ने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं, चीज़ों को सीखने समझने की कोशिश करते हैं। आपको इस क्वेश्चन में बोला गया कि सिद्ध करके दिखाइए कि रूट पाँच जो है एक अपरिमेय संख्या है, तो हम इसका जस्ट उल्टा मानेंगे। हमें सिद्ध करना है अपरिमेय, लेकिन हम मानेंगे परिमेय। तो जब आप क्वेश्चन को हल करने के लिए जाइएगा तो सबसे पहला पॉइंट लिखिएगा, माना कि माना कि रूट पाँच एक परिमेय संख्या है। माना कि रूट पाँच एक क्या है, परिमेय संख्या है। माना कि रूट पाँच एक परिमेय संख्या है। ठीक, परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है।
अब आप बातों को समझिए, हमें सिद्ध करना था अपरिमेय, लेकिन हमने क्या माना है, परिमेय। अब हम क्या करेंगे, कैसे करेंगे, उस चीज़ों को देखिए। देखिए हम इसको उल्टा मान लिए हैं, परिमेय मान लिए हैं। अब हम परिमेय अगर माने हैं तो हम रूट पाँच में परिमेय वाला गुण खोजेंगे, और अगर परिमेय वाला गुण मिल गया तो हम बोलेंगे कि रूट पाँच परिमेय है, और अगर परिमेय वाला गुण रूट पाँच में नहीं मिला तो हम क्या बोलेंगे कि रूट पाँच परिमेय नहीं है। तो अगर रूट पाँच परिमेय नहीं है तो फिर है क्या, तो अपरिमेय होगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। हमने रूट पाँच को परिमेय माना है, और मैं आप लोगों को पहले ही बताया था कि अगर कोई भी संख्या परिमेय है तो उसको p बट्टा q के रूप में लिखा जा सकता है। तो यहाँ पर हमने रूट पाँच को परिमेय माना है, तो इसका मतलब है कि रूट पाँच को हम p बट्टा q के रूप में लिख सकते हैं, यानी कि रूट पाँच जो है p बट्टा q के बराबर होगा। रूट पाँच को सर आप p बट्टा q के बराबर क्यों कर दिए? क्यों? क्योंकि हमने रूट पाँच को परिमेय माना है, और परिमेय संख्याएं जो होती हैं वो p बट्टा q के रूप का होती है या उसके बराबर होती है। यहाँ पर एक चीज़ हम लिख देंगे, जहाँ जहाँ p एवं q, p एवं q, p, p एवं q पूर्णांक हैं, p एवं q क्या है, पूर्णांक हैं, तथा q, p और q में कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, ये नहीं भी लिखेंगे तो चलेगा, बस इतना ही आपको क्या करना है, लिख देना है। अब हम क्या करेंगे सो देखिए, अब हम सिंपल सा काम करेंगे। आप बताइए मेरे प्यारे साथियों कि रूट पाँच के नीचे हम एक लगा सकते हैं क्या? बोलेंगे यस सर, एक तो लगा सकते हैं, क्योंकि एक से किसी भी संख्या में भाग देने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो अब ये इस रूप में हो गया। अब क्या करेंगे, बराबर के बाएं भी और बराबर के दाहिने भी वर्ग करेंगे। तो लिखेंगे दोनों तरफ वर्ग करने पर, क्या लिखेंगे, दोनों तरफ, दोनों तरफ वर्ग करने पर, क्या करने पर, वर्ग करने पर। तो लिख दीजिए दोनों तरफ वर्ग। भाई दोनों तरफ वर्ग करने का मतलब है कि रूट पाँच बट्टा एक जो है इसका भी वर्ग करेंगे, वर्ग मतलब पावर दो लगाएंगे, और दाहिने में जो p बट्टा q है इसका भी वर्ग करेंगे, वर्ग करेंगे यानी कि इसका भी पावर क्या करेंगे, दो करेंगे। अब अगर पावर दो करें हैं तो ये जो पावर दो है रूट, ये जो आपके कोष्ठ है, कोष्ठ के अंदर सभी संख्याओं पर जाएगा। तो ये जो पावर दो था ये रूट पाँच पर भी जाएगा और एक पर भी जाएगा। तो अगर ये पावर रूट पाँच पर जाएगा तो पाँच ऐसी संख्या हो जाएगी जिस पर रूट भी होगी और स्क्वायर भी होगी। तो याद रखिएगा, जिस संख्या पर रूट भी हो और स्क्वायर भी हो तो वहाँ पर स्क्वायर से रूट कट जाएगा। यानी कि अगर पाँच को गौर से आप देखेंगे तो पता चलेगा कि पाँच के ऊपर रूट भी है और स्क्वायर भी है, तो इसका वैल्यू होगा पाँच। क्यों? क्योंकि रूट जो है स्क्वायर से कट जाएगा और नीचे है एक, एक का स्क्वायर करेंगे आप, एक का स्क्वायर एक ही होगा तो हम यहाँ पर एक लिख देंगे। और फिर p बट्टे q का जब स्क्वायर करेंगे तो ये p स्क्वायर और बट्टे q स्क्वायर होगा। P स्क्वायर बट्टे क्या होगा सर? Q स्क्वायर होगा। अब आएंगे हम लोग नीचे हल्का आ जाते हैं और हम यहाँ पर आपको सॉल्व कर देते हैं, लेकिन आप लोग क्या कीजिएगा, इसको नीचे नीचे ही सॉल्व कीजिएगा। हम हल्का मक्खी चूस वाला काम कर लेते हैं, जगह बचा लेते हैं। जगह बचाने का मतलब ये नहीं है, जगह बचाने का मतलब ये है कि आपको एक ही स्क्रीन पर सब कुछ दिख जाए। अब बताइए, जो चीज़ें यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, पाँच बट्टा एक बराबर पी स्क्वायर बट्टे क्यू स्क्वायर, इसको कोना कोनी हम गुना कर लेते हैं। कोना कोनी गुना करने का मतलब क्या है, पी स्क्वायर को एक से गुना करेंगे तो ये आप सभी जानते हैं कि पी स्क्वायर होगा, और फिर दाहिने में क्यू स्क्वायर को इस पाँच से गुना करेंगे तो ये पाँच क्यू स्क्वायर हो जाएगा। अब आप सभी एक बात जानते हैं प्यारे बच्चे कि <clears throat> पी स्क्वायर का मतलब क्या है। पी स्क्वायर का मतलब है पी गुने पी, ठीक। और आपके पास दाहिने हैं पाँच क्यू स्क्वायर, पाँच क्यू स्क्वायर। अब ये p गुने p जो आपको दिखाई दे रहा है, हम क्या करते हैं, इसमें से एक p बाएं रखते हैं और एक p दाहिने भेजे <clears throat> भेजेंगे। हम हल्का यहाँ आ जाते हैं, आप लोग चीज़ों को समझ लीजिएगा। तो क्या होगा, अगर हम एक p को बाएं रखते हैं, आपके पास दाहिने में पाँच क्यू स्क्वायर है, कितना है, पाँच क्यू स्क्वायर, पाँच क्यू स्क्वायर। एक p आप दाहिने भेज देंगे तो इसके बट्टे में आ जाएगा p। अब क्या करें सर, तो अब आपको क्या करना है, अब आप करेंगे कुछ नहीं, केवल देखेंगे। अब आप यहाँ तक आने के बाद रुक जाइए और रुकने के बाद देखिए कि आपको क्या मिल पा रहा है। ये जो P है साथियों, ये पूर्णांक, पूर्णांक है। P क्या है, पूर्णांक है। लेकिन पाँच क्यू स्क्वायर बट्टे P ये बट्टे वाली संख्या है, यानी कि भिन्न संख्या है। बट्टे वाली संख्या को क्या कहते हैं, भिन्न संख्या है। तो हमें मिल क्या रहा है, ये P हो गया पूर्णांक, पाँच क्यू स्क्वायर बट्टे P हो गया भिन्न संख्या। तो आप बताइए कि ये है पूर्णांक और ये है भिन्न संख्या, और दोनों हमें क्या दिख रहा है, बराबर दिख रहा है। क्या ऐसा कभी भी हो सकता है? नहीं हो सकता है। याद रखिएगा कि पूर्णांक संख्या के बराबर कोई पूर्णांक ही होना चाहिए।
लेकिन यहाँ पर तो पूर्णांक के बराबर एक भिन्न संख्या आ रही है। पूर्णांक के बराबर भिन्न संख्या का आना गलत बात है। गलत बात क्या है कि ये जो कंडीशन हमें मिल रहा है वो गलत कंडीशन मिल रहा है। हमने रूट पाँच को परिमेय माना और परिमेय मान करके जब हमने रूट पाँच में परिमेय वाला गुण खोजने की कोशिश किया तो मुझे मिल गया गलत चीज। ये क्या गलत चीज मिला? परिमेय संख्या बराबर भिन्न संख्या मिल गया, जो कि क्या है, गलत चीजें हैं। तो हम अब आगे क्या करेंगे, एक लाइन लिखेंगे। क्या लिखेंगे? लिखेंगे यहाँ, यहाँ पूर्णांक बराबर, यहाँ पूर्णांक या पूर्णांक संख्या भी बोल सकते हैं, पूर्णांक संख्या बराबर भिन्न संख्या, पूर्णांक संख्या बराबर भिन्न संख्या, भिन्न संख्या। अब आप ही बताइए कि कभी भी पूर्णांक संख्या भिन्न संख्या के बराबर हो सकता है? नहीं। आम जो है ना भाई साहब, आम जो है वो आम के बराबर ही होगा। कभी भी आम जो है ना वो केला के बराबर नहीं होगा, केला के बराबर नहीं होगा। लेकिन यहाँ पर पूर्णांक जो है आप सभी जानते हैं कि पूर्णांक के बराबर ही होगा, लेकिन यहाँ पूर्णांक तो भिन्न के बराबर हमें मिल गया, जो कि सही बात नहीं है। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर करेंगे क्या, लिखेंगे कि पूर्णांक संख्या बराबर भिन्न संख्या, जो कि संभव नहीं है, जो कि संभव नहीं है, जो कि संभव, संभव नहीं है, जो कि संभव नहीं है। मतलब हमने क्या किया, जब रूट पाँच को परिमेय माना और उसमें परिमेय वाला गुण खोजने की कोशिश किया तो मुझे गलत चीज़ें मिल गया। तो लिखेंगे मेरा, आ, लिखेंगे अतः, अतः मेरा मानना, मेरा मानना, मानना गलत हुआ, गलत हुआ, अतः मेरा मानना गलत हुआ कि रूट पाँच एक, अतः मेरा मानना गलत हुआ कि रूट पाँच एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। भाई साहब आपने जो रूट पाँच को परिमेय माना था वो आपका मानना गलत हो गया, गलत हो गया यानी कि रूट पाँच परिमेय नहीं है। अब आपको पता चल चुका है कि रूट पाँच परिमेय नहीं है। अब, अब आप बताइए कि क्या होगा वो। तो दुनिया में अगर परिमेयता के अनुसार देखा जाए तो दो ही संख्याएं होती हैं, या तो परिमेय संख्या या अपरिमेय संख्या। तो रूट पाँच जो है परिमेय नहीं है, इसका मतलब है कि रूट पाँच अपरिमेय है। तो लिखेंगे इस प्रकार सिद्ध हुआ, इस प्रकार इस प्रकार सिद्ध हुआ, इस प्रकार सिद्ध हुआ सिद्ध हुआ कि, सिद्ध हुआ कि रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है। कुछ समझ में आ गया? यहाँ पर अगर देखा जाए तो तीन लाइन ही मुख्य है, चार लाइन। कौन कौन सा चार लाइन आपको मुख्य है वो समझने की कोशिश कीजिएगा। क्वेश्चन में दिया गया था कि रूट पाँच को परिमेय संख्या सिद्ध करके बताइए, तो सबसे पहला लाइन मुख्य ये है कि हमने उसका जस्ट उल्टा माना कि रूट पाँच एक क्या है, अपरिमेय संख्या, सॉरी परिमेय संख्या है। हमें सिद्ध करना था अपरिमेय, लेकिन हम, हमें जब कभी भी रूट वाली संख्या को अपरिमेय सिद्ध करने के लिए बोलेगा तो हम उसका जस्ट उल्टा परिमेय मानेंगे। तो पहला लाइन क्या होगा, सिद्ध करना है परिमेय लेकिन हम मानेंगे, सॉरी सिद्ध करना है अपरिमेय लेकिन हम मानेंगे परिमेय, तो ये मुख्य लाइन है। दूसरा लाइन क्या है कि अगर हमने रूट पाँच को परिमेय माना है तो इसको p बट्टा q के रूप में हम लिखने की कोशिश करेंगे। अब फिर ये जो, जो प्रोसेस है दोनों तरफ वर्ग करने का, फिर सॉल्यूशन करने का, यहाँ तक आएंगे हम। यहाँ तक आने के बाद कुछ इसी तरीका का कंडीशन आपको सब क्वेश्चन में मिलेगा। तो अब यहाँ पर आप तीन लाइन लिखिएगा। पहला लाइन तो लिखिएगा जैसे कि यहाँ पर पूर्णांक संख्या बराबर भिन्न संख्या मिला, ठीक, तो पूर्णांक संख्या बराबर भिन्न संख्या जो मिला, दूसरे क्वेश्चन में अलग अलग कंडीशन मिल सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि परिमेय संख्या बराबर अपरिमेय संख्या आपको मिल जाए। तो जो भी कंडीशन होगा आप यहाँ पर लिखेंगे, और अगर कंडीशन मानने वाला होगा तो लिखेंगे कि ये सही है, और अगर कंडीशन नहीं मानने वाला होगा तो लिखेंगे कि यह संभव नहीं है। जैसे कि पूर्णांक संख्या बराबर भिन्न संख्या हो गया तो हम यहाँ पर लिख देंगे कि जो कि संभव नहीं है। पहला बात आप ये लिखेंगे। इसके बाद दूसरा बात यहाँ पर लिखेंगे, अब आपने जो रूट पाँच को परिमेय मान करके आगे बढ़ने की कोशिश किया तो आपको गलत चीज़ मिल गया, तो हम बोल देंगे अतः मेरा मानना गलत हुआ कि रूट पाँच एक परिमेय संख्या है। मतलब आपने जो रूट पाँच को परिमेय माना था वो हो गया आपका गलत। अब यानी कि रूट पाँच परिमेय नहीं है। अब अगर रूट पाँच परिमेय नहीं है तो हम लिख देंगे नीचे में इस प्रकार सिद्ध हुआ कि रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। तो ये वाला जो तीन लाइन है वो, और ये वाला जो फर्स्ट लाइन है, और ये दो लाइन, ये ये दो लाइन और ये वाला तीन लाइन, पांच लाइन, इस तरह के सभी क्वेश्चन में सेम आपको लिखना है। इस तरह के जितने भी क्वेश्चन आएंगे उस सभी क्वेश्चन में ये तीन लाइन और यहाँ वाला दो लाइन, पांच लाइन सेम टू सेम ही सभी क्वेश्चन में क्या करना है, लिखना है। और आराम से आपको इस तरह के क्वेश्चन के लिए फुल मार्क मिलेगा। चलिए अब इसी तरह का एक इसी का prashnavali 1.3 का ही दूसरा नंबर क्वेश्चन बना करके देखते हैं। फिर वही बात, हम जानते हैं कि आप अलग-अलग तरीका विधि से सीखे होंगे, लेकिन अभी मेरा विधि सीखिए जिस विधि से मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक। चलिए, और आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा कि कौन सा विधि आपके लिए अच्छा है। हमें क्वेश्चन में बोला गया कि सिद्ध कीजिए कि तीन प्लस दो रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। तो हम अभी जस्ट बोले थे कि सिद्ध करना है अपरिमेय, लेकिन हम इसका जस्ट उल्टा इसको मानेंगे परिमेय। तो यहाँ पर हम लिखेंगे माना कि, माना कि तीन प्लस दो रूट पाँच, माना कि तीन प्लस दो रूट पाँच एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है। कुछ समझ में आया? हमें सिद्ध करना था अपरिमेय, लेकिन हमने इसको मान लिया परिमेय। अब हम आपको बोले थे कि जब आपने परिमेय माना है तो इसमें परिमेय वाला गुण खोजने की क्या करेंगे, कोशिश करेंगे। यानी कि तीन प्लस दो रूट पाँच जो है इसको हम पी बट्टा क्यू के बराबर करेंगे। तीन प्लस दो रूट पाँच जो है इसको क्या करेंगे सर, हम पी बट्टा क्यू के बराबर करेंगे। क्यों पी बट्टा क्यू के बराबर करेंगे? क्योंकि हमने इसे परिमेय माना है। और यहाँ पर एक लाइन लिख देंगे, जहाँ, जहाँ पी तथा क्यू या पी एवं क्यू, पी एवं क्यू पूर्णांक हैं। क्या है पी और क्यू? तो पी और क्यू है पूर्णांक, ठीक। इसके बाद इस कोष्ठ को बंद कर देंगे और फिर इसके नीचे एक लगा लेंगे। ये जो आपको दिखाई दे रहा है इसके नीचे क्या करेंगे, एक लगा लेंगे। तो ये तीन प्लस दो रूट पाँच और बट्टे में हम लगा लेंगे एक, और फिर ये दाहिने में तो पी बट्टा क्यू ऑलरेडी बैठा हुआ है तो ये पी बट्टा क्यू लिख लेंगे। अब दोनों तरफ हम वर्ग करने की कोशिश करेंगे, तो लिखेंगे दोनों तरफ वर्ग करने पर, क्या लिखेंगे, लिखेंगे दोनों तरफ वर्ग करने पर, दोनों तरफ, दोनों तरफ वर्ग करने पर, वर्ग करने पर, तो करो वर्ग। दोनों तरफ वर्ग करने का मतलब है कि तीन प्लस दो रूट पाँच बट्टे एक का भी वर्ग करेंगे, और दाहिने में जो आपको दिख रहा है पी बट्टे क्यू, पी बट्टे क्यू जो दिख रहा है, इसको भी क्या करेंगे हम, वर्ग करेंगे। जब आप वर्ग करने के लिए जाएंगे तो ये जो स्क्वायर है ऊपर में सभी के ऊपर लगेगा, जो कि आपके पास तीन प्लस दो रूट पाँच है, इसके ऊपर भी स्क्वायर लगेगा और नीचे में जो आपके पास है एक, तो एक के ऊपर भी स्क्वायर लगेगा, तो एक का स्क्वायर तो एक ही होगा। फिर दाहिने में क्या होगा, तो सर दाहिने में पी स्क्वायर और बट्टे क्यू स्क्वायर होगा। पी स्क्वायर बट्टे क्या होगा सर, क्यू स्क्वायर होगा। अब आप इसमें कोना कोनी गुना कर लेंगे। कोना कोनी गुना करने के लिए आएंगे जब, तो इस बार पी स्क्वायर को एक से गुना करेंगे, तो पी स्क्वायर को एक से गुना करेंगे तो ये पी स्क्वायर होगा। फिर दाहिने तीन प्लस दो रूट पाँच को क्यू स्क्वायर से गुना करेंगे तो ये होगा तीन प्लस दो रूट पाँच का होल स्क्वायर और इंटू ये क्यू स्क्वायर, इंटू में क्या होगा सर, क्यू स्क्वायर। यहाँ तक समझने में कोई दिक्कत एकदम नहीं होना चाहिए। अब बढ़िए, हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर मामला को शांत करने की क्या करते हैं, कोशिश करते हैं। आप लोग ऐसा वाला मत लिखिएगा, आप लोगों के एग्जाम में जब आएगा तो आप नीचे नीचे लिखते जाइएगा, ठीक। मैं यहाँ पर पेज बचाने के लिए लिख रहा हूँ। यहाँ पर अब हम क्या करेंगे कि ये जो पी स्क्वायर आपको दिख रहा है, तो पी स्क्वायर का मतलब पी गुने पी, यानी कि दो गो पी है, तो दो पी में से हम क्या करेंगे, एगो पी को बाएं रखेंगे। ये पी को बाएं रख लिए और दाहिने में आप देखेंगे तो आपके पास तीन प्लस दो रूट पाँच का होल स्क्वायर और इंटू क्यू स्क्वायर, इंटू क्या सर जी, क्यू स्क्वायर है। अब यहाँ पर पी स्क्वायर था यानी कि पी गुने पी था, एगो पी हम बाएं रखेंगे तो एगो पी कहाँ भेजना होगा, दाहिने भेजना होगा, और गुना के रूप में था तो दाहिने बट्टा के रूप में जाएगा। तो अब आपके पास फिर से वही वाला कंडीशन आ गया जो कंडीशन क्वेश्चन नंबर एक में था। क्या कंडीशन था, बाएं में आप देख सकते हैं कि केवल पी बच रहा है जो कि पूर्णांक है, पी क्या है, पूर्णांक है, और दाहिने में देख सकते हैं कि बट्टे वाली संख्या है, बट्टे वाली संख्या है यानी कि भिन्न संख्या है। तो अभी फिर से दूसरे नंबर क्वेश्चन में वही समस्या उत्पन्न हो गया। क्या समस्या उत्पन्न हो गया कि पूर्णांक संख्या जो है वो बराबर हो गया किसके, तो इस भिन्न संख्या के, जो कि गलत बात है। कभी भी पूर्णांक संख्या जो है वो पूर्णांक के ही बराबर होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर तो पूर्णांक संख्या भिन्न संख्या के बराबर दिख रहा है जो कि संभव नहीं है। तो लिखेंगे यहाँ एक लाइन लिखेंगे, यहाँ पूर्णांक बराबर पूर्णांक संख्या लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। पूर्णांक संख्या बराबर भिन्न संख्या, पूर्णांक संख्या बराबर भिन्न संख्या, जो कि संभव नहीं है, जो कि संभव नहीं है, जो कि संभव संभव नहीं है। भाई क्यों संभव नहीं है? क्योंकि पूर्णांक तो पूर्णांक के बराबर होगा, पूर्णांक भिन्न के बराबर कभी भी नहीं होगा। अब आपने जो तीन प्लस दो रूट पाँच को परिमेय माना तो आपको जो चीज़ें मिला वो असंभव चीज़ें मिल गया, यानी कि गलत चीज़ें मिल गया। इसका मतलब है कि तीन प्लस दो रूट पाँच परिमेय नहीं है। तो यहाँ पर लिखेंगे अतः, अतः मेरा मानना, मेरा मानना, मेरा मानना गलत हुआ, मेरा मानना गलत हुआ, मेरा मानना गलत हुआ कि तीन प्लस दो रूट पाँच, तीन प्लस दो रूट पाँच एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। भाई साहब आपने जो इसे परिमेय माना था वो मानना क्या हो गया, गलत हो गया, यानी कि तीन प्लस दो रूट पाँच परिमेय नहीं है, और अगर परिमेय नहीं है तो अपरिमेय है। तो लिखेंगे इस प्रकार सिद्ध हुआ, इस प्रकार सिद्ध हुआ, इस प्रकार सिद्ध हुआ, सिद्ध हुआ कि, इस प्रकार सिद्ध हुआ कि तीन प्लस दो रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है। अगर आप हमारे विधि से क्वेश्चन बनाते हैं तो ये तीन लाइन आपको सभी क्वेश्चन में सेम ही लिखना है, क्योंकि हमारा विधि ही कुछ ऐसा है जो सभी क्वेश्चन को इस टाइप में बदल देता है। तो हम आशा करते हैं कि ये क्वेश्चन आप लोग समझे होंगे, और अगर आपको हल्का भी दिक्कत आए तो आप क्लास को दो बार देखिए, तीन बार देखिए, तो आपको क्या होगा, कंसेप्ट और चीज़ें क्लियर होती जाएगी। आगे बढ़ते हैं और अगला जो आपका क्वेश्चन है तीन नंबर, ये तो फिक्स है भाई साहब कि दो मार्क का ये क्वेश्चन पूछा जाता है सिद्ध करने वाला, और जो भी क्वेश्चन पूछा जाएगा वो एन सी ई आर टी के टाइप से ही पूछा जाएगा। अगर आपने एन सी ई आर टी का सारा क्वेश्चन बना लिया तो आप आराम से इस तरह के सभी क्वेश्चन को बना सकते हैं। ओके, चलिए अब हम सॉल्व करते हैं यहाँ पर पहले क्वेश्चन को। ठीक, पहले क्वेश्चन को जब हम हल करने के लिए आएंगे तो यहाँ पर सबसे पहले आप क्वेश्चन को देख लीजिए। पूछा जा रहा है कि सिद्ध कीजिए कि निम्नलिखित संख्याएं अपरिमेय हैं। आपको सिद्ध करना है अपरिमेय है, ये भी अपरिमेय है और ये भी अपरिमेय है, तो तीन बारी में आपको काम जो है करना होगा। सबसे पहले हम हल करने के लिए जा रहे हैं पहला क्वेश्चन को। किस क्वेश्चन को? पहला क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन में सर क्या दे रखा है? तो पहला क्वेश्चन में दे रखा है आपको यहाँ पर एक बट्टा रूट तीन और इसे सिद्ध करना है अपरिमेय। तो इसका जस्ट उल्टा हम मानेंगे परिमेय। लिखेंगे माना कि, माना कि एक बट्टा रूट दो एक अ, अ, एक अपरिमेय नहीं, एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है। क्यों भाई साहब? हमें सिद्ध करना है अपरिमेय और हम इसे मान लिए हैं परिमेय। तो अब क्या होगा सर? आप जानते हैं कि जो भी आप परिमेय संख्या होती है पी बट्टा क्यू के बराबर होती है। अगर हमने एक बट्टा रूट दो को परिमेय माना है तो इसको हम पी बट्टा क्यू के रूप में क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। जहाँ, जहाँ पर पी एवं क्यू, जहाँ पी एवं क्यू, पी एवं क्यू क्या होगा, तो पूर्णांक होगा। जहाँ पी एवं क्यू क्या होगा सर जी, तो जहाँ पी एवं क्यू क्या होगा तो पी ए, पी एवं क्यू पूर्णांक होगा। क्या होगा? पूर्णांक है। पी एवं क्यू क्या है, तो पूर्णांक है। समझ में आया चीजें? इस कोष्ठ को बंद करेंगे और अब दोनों तरफ वर्ग करेंगे। ये ऑलरेडी पहले से ही बट्टा के रूप में लिखा हुआ है, तो हम डायरेक्ट इसको दोनों तरफ क्या करेंगे, वर्ग करेंगे। तो लिखेंगे दोनों तरफ, दोनों तरफ वर्ग करने पर, क्या करने पर, वर्ग करने पर। तो दोनों तरफ वर्ग कीजिए। दोनों तरफ वर्ग करने का मतलब है कि एक बट्टा रूट तीन जो है, सॉरी रूट तीन नहीं है, रूट दो है, एक बट्टा रूट दो है। तो एक बट्टा रूट दो का भी हम क्या करेंगे साहेब, स्क्वायर करेंगे। और जो दाहिने में p बट्टा क्यू है इसका भी क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे, यानी कि वर्ग करेंगे। अब आप ए ये जो दो है पावर में वो एक पर भी जाएगा तो एक का स्क्वायर एक होगा और रूट दो का स्क्वायर दो होगा, क्योंकि हम जस्ट बताए थे इससे पहले वाले क्वेश्चन में कि अगर जिस संख्या पे रूट भी हो और स्क्वायर भी हो तो वहाँ पर स्क्वायर से रूट कट जाता है। तो यहाँ पर दो के ऊपर जो रूट है वो स्क्वायर से कट जाएगा तो केवल दो बच जाएगा। फिर दाहिने चलिए, दाहिने में ये पी स्क्वायर, कौन सा स्क्वायर, पी स्क्वायर और बट्टे में हो जाएगा क्यू स्क्वायर। अब क्या कीजिए, कोना कोनी गुना कीजिए। कोना कोनी जब गुना करेंगे तो क्यू स्क्वायर को एक से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा क्यू स्क्वायर, ठीक।
और पी स्क्वायर को दो से गुना करेंगे तो ये होगा दो पी स्क्वायर, दो पी स्क्वायर, ठीक। अब यहाँ पर एक चीज़ें हम वही वाला करेंगे जो पहले से करते आ रहे हैं। क्या हो रहा है, ये क्यू स्क्वायर जो है इसको क्यू गुने क्यू लिख सकते हैं। एक क्यू हम बाएं रखेंगे और दाहिने में पहले से दो पी स्क्वायर बैठा हुआ है। अब यहाँ पर एक क्यू हमने बाएं रखा है तो एक क्यू कहाँ जाएगा, बट्टा के नीचे दाहिने जाएगा, ठीक। अब आप यहाँ पर देखेंगे तो फिर से वही वाला कंडीशन आपको मिल रहा है। कौन कंडीशन मिल रहा है, तो आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि क्यू जो है एक पूर्णांक है, जो पहले ही हमने क्या किया था, माना था नहीं, ये ऑलरेडी होता ही होता है पूर्णांक। लेकिन दो पी स्क्वायर बट्टे क्यू क्या है, भिन्न संख्या है और दोनों बराबर दिखाई दे रहा है, जो कि संभव नहीं है। तो लिखेंगे हम हल्का ऐसे कर देते हैं, लिखेंगे यहाँ, यहाँ क्या हुआ भाई साहब, यहाँ पूर्णांक बराबर या फिर पूर्णांक संख्या बराबर, पूर्णांक संख्या बराबर मिल गया आपको भिन्न संख्या। पूर्णांक संख्या बराबर क्या मिल गया सर, भिन्न संख्या मिल गया, जो कि संभव नहीं है, जो कि संभव नहीं है, जो कि संभव नहीं है, संभव नहीं है। आप लोग राइटिंग हल्का मैनेज कीजिएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा। तो यहाँ पर आपको पूर्णांक संख्या बराबर भिन्न संख्या मिल गया, जो कि संभव नहीं है। इसका मतलब आपने जो परिमेय माना था एक बट्टा रूट दो को, वो हो गया गलत। तो लिखेंगे अतः मेरा मानना, मेरा मानना, मेरा मानना गलत हुआ, गलत हुआ कि, मेरा मानना गलत हुआ कि एक बट्टा रूट दो, एक बट्टा रूट दो एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है। कुछ समझ में आया? आपका मानना क्या हो गया भाई, गलत हो गया। अब आपका मानना गलत हुआ कि ये परिमेय है, मतलब ये परिमेय नहीं है, परिमेय नहीं है तो अपरिमेय होगा। तो लिखेंगे इस प्रकार सिद्ध हुआ, इस प्रकार सिद्ध हुआ, इस प्रकार सिद्ध हुआ कि, सिद्ध हुआ कि एक बट्टा रूट दो, एक बट्टा रूट दो एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है। कुछ समझ में आया चीज़ें? इस तरीका से आप बनाएंगे, आपके हंड्रेड में हंड्रेड मार्क्स आएंगे अगर इस सिस्टम से आपने बनाने की कोशिश किया तो।
अब इसका दूसरा क्वेश्चन भी हम बना देते हैं। तीसरा क्वेश्चन आप खुद बनाएंगे। क्यों सर तीसरा क्वेश्चन क्यों नहीं बना दीजिएगा आप? तो तीसरा क्वेश्चन जैसा है वैसा ही सेम टू सेम हमने आपको दूसरा क्वेश्चन बताया है। दूसरा क्वेश्चन जैसे बनाए हैं ऐसा चलो हमें बना ही देंगे, क्या दिक्कत लेना है, चलो भाई बना ही देंगे, कोई दिक्कत नहीं। दूसरा क्वेश्चन को देखिए, सात रूट पाँच है। दूसरा क्वेश्चन क्या है, अब हम हल करने जा रहे हैं साहेब दूसरा क्वेश्चन को। किसको? दूसरा क्वेश्चन को हल करने जा रहे हैं जो कि था सात रूट पाँच। तो लिखेंगे माना कि, माना कि सात रूट पाँच, एक बार कंफर्म करो कि यही है कि नहीं। हाँ, सात रूट पाँच ही है। तो लिखेंगे माना कि सात रूट पाँच एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। कुछ समझ में आया? हमें अपरिमेय सिद्ध करना था लेकिन हमने मान लिया ये परिमेय है। अब ये अगर परिमेय है तो अब क्या करेंगे सर, तो लिखेंगे कि भाई सात रूट पाँच, सात रूट पाँच मान ले, हाँ क्या पता नहीं, देखिए कहाँ पे है। हम्म तो ये सात रूट पाँच क्या हो जाएगा, सात रूट पाँच बराबर होगा पी बट्टे क्यू के, पी बट्टे क्यू के। तो हम जब इसको परिमेय माने इसका मतलब ये पी बट्टे क्यू के बराबर होगा। लिखेंगे जहां, जहां, जहां पी एवं क्यू, जहां पी एवं क्यू पूर्णांक हैं। ये सब चीज तो सेम टू सेम ही सभी क्वेश्चन में आपको क्या करना है, लिखना है। तो ये तो एक समस्या ही नहीं है। तो जहां लिखेंगे पी और क्यू पूर्णांक है। अब हम इसको बट्टा के रूप में लिख लेते हैं जरा एक, एक बार। ये जो सात रूट पाँच है इसके बट्टे में एक लगा दीजिए और दाहिने में पी बट्टे क्यू जो है इसको लिख लीजिए। अब दोनों तरफ वर्ग कीजिए, तो लिखेंगे दोनों तरफ वर्ग करने पर, दोनों तरफ वर्ग करने पर, वर्ग करने पर, ये मैं आपको अपना विधि बता रहा हूँ। अगर आपने कोई दूसरा विधि पढ़ा होगा तो सीधा समझ लीजिए और मैं ये मिलान कर लीजिए कि कौन सा विधि आपके लिए अच्छा है, कौन आपको जल्दी समझ में आ रहा है। ठीक, दूसरी बातें हैं कि किताब का भाषा एकदम नहीं पढ़ना है आपको। किताब की जो भाषा है आप देखेंगे इसी क्वेश्चन को एनसीईआरटी खोलिए और आपको पता चलेगा कि एनसीईआरटी में इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे बना के रखा है। ऐसे बना के रखा है जैसे कि भाई विद्यार्थी समझ ही नहीं पाएगा। तो हम आपको यही सलाह देना चाहेंगे कि एक किताब का भाषा कभी मत पढ़िए, अपने भाषाओं में पढ़ने की कोशिश कीजिए, क्योंकि जब आप एग्ज़ाम देने जाएंगे तो एग्ज़ाम के क्वेश्चन पर जो है कॉपी पर सबसे पहला लाइन ही लिखा रहेगा कि परीक्षार्थी यथासंभव अपने शब्दों में उत्तर दे, यानी कि आपको किताबी भाषा में उत्तर नहीं लिखना है, अपने भाषा में उत्तर लिखना है। तो जहाँ कहीं भी आपको किताबी भाषा पढ़ाया जा रहा है, किताब का विधि पढ़ाया जा रहा है, तो उस सभी को क्या कीजिए, उस सभी से दूर रहिए और एकदम अपने शब्दों में, अपने भाषा में चीज़ों को सीखिए। आप ज़्यादा दिन तक याद भी रख पाएंगे और आपके लिए ये प्लस पॉइंट भी माना जाएगा। तो हमने लिख दिया दोनों तरफ वर्ग करने पर। अब दोनों तरफ वर्ग करने का मतलब क्या है, इधर एक तरफ है सात रूट पाँच बट्टे एक, तो इसका कर लेना है हमें सर जी स्क्वायर, और एक तरफ है पी बट्टे क्यू, एक तरफ क्या है पी बट्टे क्यू है, तो इसका भी कर देंगे हम स्क्वायर। तो अब चलिए आगे बढ़ते हैं। हल्का एक मिनट आप लोग सोचिए, तब तक हल्का हम पानी पी लेते हैं एक मिनट में। देखिए, सोचिए कि अब आगे इस क्वेश्चन में क्या होने वाला है, क्या आपको करना पड़ेगा। ओके, एक मिनट आप लोग हल्का आ, वेट कीजिए। चलिए, तो यहाँ पर आप क्या करेंगे भाई, सोच लिया आपने कुछ, क्या सोचा एक मिनट में कुछ कि नहीं? हम्म, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आगे के स्टेप में हमें क्या करना है उस पर फोकस कीजिएगा आप लोग। यहाँ पर क्या करेंगे, हाँ एक मिनट एक मिनट, देखिए ये जो स्क्वायर है वो सात रूट पाँच पर भी जाएगा और एक पर भी जाएगा। देखिए तो सात रूट पाँच के ऊपर जब स्क्वायर जाएगा तो क्या होगा, सो देखिएगा, ये सात के ऊपर भी स्क्वायर जाएगा और गुने रूट पाँच के ऊपर भी स्क्वायर जाएगा, ठीक, क्योंकि जब आप कोष्ठ के ऊपर स्क्वायर लगाते हैं तो कोष्ठ के अंदर जितनी भी संख्या है सब पर स्क्वायर जाएगा। तो यहाँ पर क्या होगा सर, तो यहाँ पर होगा कि सात का जो स्क्वायर है ना साहेब, सात का जो स्क्वायर है वो हो जाएगा उनचास। कितना होगा उनचास, ये गुना है तो गुना, और रूट पाँच का स्क्वायर होता है पाँच, क्योंकि स्क्वायर से रूट क्या होगा कैंसिल होगा, ठीक।
अब आप उनचास को पाँच से गुना करेंगे तो पाँच नमा पैंतालीस का पाँच हासिल चार और पाँच चौके बीस और चार चौबीस, बीस चार चौबीस कितने हो गए भाई साहब? दो सौ पैंतालीस लगभग, हाँ लगभग क्या, ये दो सौ पैंतालीस ही होंगे, ठीक। अब आपने देख लिया कि सात रूट पाँच का स्क्वायर कितना होगा, तो सर सात रूट पाँच का जो स्क्वायर है वो मिला दो सौ पैंतालीस, कितना मिला? दो सौ पैंतालीस, और बट्टे में एक का जो स्क्वायर है वो एक होगा। फिर दाहिने में क्या करेंगे, पी का स्क्वायर करेंगे तो पी स्क्वायर और क्यू का स्क्वायर करेंगे तो क्यू स्क्वायर। फिर बढ़िए आगे, कोना कोनी गुना करेंगे तो पी स्क्वायर होगा जब एक से गुना होगा तो, और ये हो जाएगा दो सौ पैंतालीस, दो सौ पैंतालीस क्यू स्क्वायर, दो सौ पैंतालीस क्यू स्क्वायर हो जाएगा। अब वही काम करेंगे फिर से, यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, एक मिनट रुकिएगा, इसको मिटा देते हैं। ये काम तो हमने आपको समझाने के लिए किया था और आपको भी ये काम रफ कॉपी में ही करना है। पी स्क्वायर में से एक पी अगर बाएं रखेंगे, दाहिने में दो सौ पैंतालीस क्यू स्क्वायर और बट्टे में हो जाएगा यहाँ पर आपका पी, बट्टे में क्या हो जाएगा पी, एक पी आ जाएगा बट्टे में। तो सर फिर तो वही कंडीशन मिल गया, देखो कितना अच्छा विधि है, आपको वहीं पे लाके खड़ा कर देता है। तो इसका तो मतलब है कि सर ये तो रामबाण विधि है। रामबाण विधि का मतलब क्या है कि एक ही तीर से कई निशाने लगा सकते हैं आप, कई बीमारी को एक ही दवा से ठीक कर सकते हैं। देखिए मेरा विधि वहीं पे जाके रुकता है। ये हो गया सर पूर्णांक, क्योंकि P है और हमने ऊपर में ही लिख दिया कि P एवं Q पूर्णांक है। और ये जो आपको दिख रहा है 245 क्यू स्क्वायर बट्टे पी, ये तो भिन्न संख्या है। तो लिखेंगे यहाँ पर वही बातें लिखेंगे, यहाँ पूर्णांक संख्या, कौन संख्या, तो पूर्णांक संख्या, पूर्णांक संख्या बराबर भिन्न संख्या, पूर्णांक संख्या बराबर भिन्न संख्या, जो कि संभव नहीं है, जो कि संभव नहीं है, यहाँ पर लिख देंगे संभव नहीं है, संभव नहीं है। क्यों नहीं संभव है भाई साहब, देख लिया आपने, कभी भी पूर्णांक भिन्न के बराबर होगा ही नहीं। अब आपने जो सात रूट पाँच को परिमेय माना और आगे बढ़ा तो आपको पता चला कि हमें तो असंभव चीज़ें मिल रही है, गलत चीज़ें मिल रही है। अतः हम कह सकते हैं कि हमने इसे परिमेय माना था ना, ये परिमेय मानना हो गया गलत। तो लिखेंगे अतः, अतः हमारा मानना, अतः हमारा मानना गलत हुआ, गलत हुआ कि, गलत हुआ कि सात रूट पाँच, सात रूट पाँच एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है। क्या समझा आपने कि भाई आपने जो परिमेय माना था ना वो हो गया गलत, यानी कि सात रूट पाँच परिमेय नहीं है। परिमेय नहीं है तो अपरिमेय होगा। तो लिखेंगे इस प्रकार सिद्ध हुआ, इस प्रकार सिद्ध हुआ, सिद्ध हुआ कि, इस प्रकार सिद्ध हुआ कि सात रूट पाँच एक, सात रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है। समझ में आ गया? इस तरह से आपने इस क्वेश्चन को भी बना लिया। चलो तीसरा क्वेश्चन को भी दो मिनट में बना ही देते हैं। छः प्लस रूट दो सिंपल है, आप आराम से इस क्वेश्चन को क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। चलो हम बना ही देते हैं, आप अगर बना लेंगे तो एक बार देख लेना, रिवीजन हो जाएगा। छः प्लस रूट दो के बारे में सोचते हैं। ये जनरली है क्वेश्चन नंबर तीन, हम हल करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर तीन में जो हल करने जा रहे हैं तो लिखेंगे माना कि, माना कि छः प्लस रूट दो, बिल्कुल छः प्लस रूट दो, छः प्लस रूट दो एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है। हमने इसे मान लिया परिमेय, ठीक। अब क्या करेंगे, अब हम अगर इसे परिमेय माने हैं तो इसको p बट्टा क्यू के बराबर करेंगे, तो लिखेंगे तो, तो जो आपका छः प्लस रूट दो है वो बराबर होगा p बट्टे क्यू के, क्योंकि हमने इसे परिमेय माना है। जहां पर क्या होगा भाई साहब, जहां p एवं q, जहां p एवं q पूर्णांक हैं, क्या है, तो जहां p एवं q पूर्णांक हैं, पूर्णांक हैं, ओके। अब बढ़ेंगे आगे और हम आगे के चीज़ों को, आगे के जो प्रोसेस है उसको करेंगे। तो देखिए क्या होगा, सिंपल सी बात है, हम इसको पहले बट्टा के रूप में बदल लेते हैं, नहीं भी बदलेंगे तो चलेगा, लेकिन हमें एक स्टेप जो है देखने में अच्छा लगेगा, इसीलिए हम इसको कर लेते हैं। ये आपने अपने मन से इसके नीचे एक लगा दिया। अब क्या होगा, दोनों तरफ वर्ग करेंगे, सेम काम लिखेंगे, दोनों तरफ वर्ग करने पर, दोनों तरफ वर्ग करने पर, दोनों तरफ वर्ग करने पर तो करो, दोनों तरफ वर्ग करो। दोनों तरफ वर्ग करने के बाद सर क्या मिलेगा, तो देखिएगा ध्यान से कि क्या होने वाला है। आप जब दोनों तरफ वर्ग करेंगे तो इसका मतलब छः प्लस रूट दो बट्टा एक का वर्ग करेंगे और साथ ही साथ p बट्टा q का भी वर्ग करेंगे, यानी कि स्क्वायर करेंगे। ये स्क्वायर छः प्लस रूट दो पर भी जाएगा और बट्टा में एक है इस पर भी जाएगा, तो इसका स्क्वायर एक ही होगा। इधर पी स्क्वायर पर वर्ग करेंगे तो पी स्क्वायर और क्यू पर करेंगे तो क्यू स्क्वायर। कंडीशन फिर वही है, कोना कोनी गुना करेंगे, पी स्क्वायर को एक से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा आपका पी स्क्वायर, और फिर इस सभी को क्यू स्क्वायर से गुना करेंगे तो छः, एक मिनट रुक जाओ, क्या होगा, तो सर यहाँ पर तो हमें छः प्लस रूट दो का कर लेना होगा स्क्वायर। हाँ, छः प्लस रूट दो का स्क्वायर करेंगे और इसके इंटू में होगा क्यू स्क्वायर, क्या होगा, क्यू स्क्वायर होगा। फिर क्या होगा सर, तो फिर वही वाला कहानी यहाँ पर हमें लिखना पड़ेगा। कौन वाला कहानी, आ, यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर हम क्या करेंगे कि P को रखेंगे बाएं, P को बाएं रखेंगे तो फिर क्या मिलेगा सर, दाहिने में छः प्लस रूट दो जो है आ, वो तो रहेगा ही रहेगा, छः प्लस रूट दो का होल स्क्वायर और इंटू क्यू स्क्वायर, छः प्लस रूट दो का होल स्क्वायर और इंटू में क्या लिखना होगा सर, क्यू स्क्वायर। तो यहाँ पर हम लिख देंगे छः प्लस रूट दो का होल स्क्वायर और into Q square, into Q square, और बट्टे में क्या होगा, तो बट्टे में पी स्क्वायर था, एक पी बाएं तो दाहिने में जाएगा तो एक पी हो जाएगा। फिर वहीं पे आए हम लोग, पी है पूर्णांक और ये भिन्न संख्या है, तो लिखेंगे यहाँ पूर्णांक बराबर पूर्णांक संख्या बराबर पूर्णांक संख्या बराबर भिन्न संख्या, पूर्णांक संख्या बराबर भिन्न संख्या, जो कि संभव नहीं है, जो कि संभव नहीं है, जो कि संभव नहीं है। अब ये संभव नहीं है, इसका मतलब आपने जो माना परिमेय वो गलत है, तो लिखेंगे अतः मेरा मानना, मेरा मानना गलत हुआ, मेरा मानना गलत हुआ कि, मेरा मानना गलत हुआ कि छः प्लस रूट दो, छः प्लस रूट दो एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है। छः प्लस रूट दो एक परिमेय संख्या है। तो भाई साहब अगर ये मानना गलत हो गया कि परिमेय है, इसका मतलब परिमेय नहीं है, परिमेय नहीं है तो अपरिमेय है। तो लिखेंगे इस प्रकार सिद्ध हुआ, इस प्रकार सिद्ध हुआ, इस प्रकार सिद्ध हुआ कि, इस प्रकार सिद्ध हुआ कि छः प्लस रूट दो, हाँ बिल्कुल ठीक है, इस प्रकार सिद्ध हुआ कि छः प्लस रूट दो एक अपरिमेय संख्या है, एक अपरिमेय, एक मिनट, अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है। कुछ समझ में आ गया? इस तरीका से आप prashnavali 1.3 के सारे क्वेश्चन को बना सकते हैं। अब चलिए नॉन स्टॉप हम लोग चलते हैं prashnavali 1.4 पर। तब तक आप लोग हल्का एक मिनट वेट कर लीजिए, ठीक है। आ, ओके, देख लेते हैं कि हम लोग अभी तक कितना मिनट क्या कर चुके हैं, पढ़ चुके हैं। बस कुछ नहीं, 40-45 मिनट पढ़े हैं, फिर 10 मिनट का और क्लास बचा हुआ है, तो मन लगा करके क्या कर लीजिए, पढ़ ही लीजिए। देखिए prashnavali 1.4 में जो पहला क्वेश्चन है वो क्या पूछ रहा है वो देखिए। बिना लंबी विभाजन प्रक्रिया किए बताइए कि निम्नलिखित परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार शांत या अशांत आवर्ती है, शांत है या अशांत आवर्ती है। तो इसके लिए मैंने आपको कंसेप्ट बताया था कि अगर कोई भी p बट्टा q के रूप की संख्या है और इसको पूछा जा रहा है कि ये जो है इसका दशमलव प्रसार शांत होगा कि अशांत होगा, तो कैसे बता पाएंगे कि इसका दशमलव प्रसार शांत है कि अशांत, अशांत है। तो मैंने बोला था हर का यानी कि q का अभाज्य गुणनखंड अगर दो के पावर m गुने पाँच के पावर n के रूप का होता है तो शांत होगा, तो कैसा होगा, शांत होगा। और अगर इसके रूप का नहीं होता है तो अशांत होगा। यानी कहने का मतलब है कि q का अभाज्य गुणनखंड अगर केवल दो आ रहा है तो भी शांत होगा, अगर केवल पाँच आ रहा है तो भी शांत होगा, और दो गुने पाँच आ रहा है तो भी शांत होगा। यानी कि Q के अभाज्य गुणनखंड में दो और पाँच दिख रहा है तो शांत होगा, और अगर दो और पाँच के अलावा इसके अभाज्य गुणनखंड में अगर कुछ भी दिख जाएगा तो अशांत हो जाएगा। ठीक, तो चलिए इसी कंसेप्ट को आप लोग याद रखते हुए आज के सारे क्वेश्चन को क्या करेंगे हम लोग, एकदम छल्ली छल्ली कर देंगे। शुरू करते हैं। आपने जो इससे पहले वाला क्लास देखा होगा तो उसमें जरूर जाना होगा।
पहला क्वेश्चन के ऊपर प्रहार करते हैं और जानने सीखने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम लोग जो है आ, बात करेंगे पहला क्वेश्चन के लिए। पहला क्वेश्चन में अगर आप देखेंगे तो ये तेरह बट्टा इकतीस सौ पच्चीस दे रखा है, तेरह बट्टा इकतीस सौ पच्चीस दे रखा है। तो हमें सबसे पहले क्या करना होगा, इकतीस सौ पच्चीस का अभाज्य गुणनखंड निकालना होगा और जानना होगा कि इसका अभाज्य गुणनखंड क्या है। तो अगर हम लोग इकतीस सौ पच्चीस का अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं तो इसमें हम पहले पाँच से लगाएंगे, तो पाँच छक्के तीस, पाँच दूना दस और पाँच पच्चीस, छः सौ पच्चीस पंचे इकतीस सौ पच्चीस हो गया। फिर पाँच से लगाएंगे, पाँच का पाँच, पाँच दूना दस और पाँच पच्चीस, एक सौ पच्चीस पंचे छः सौ पच्चीस हुआ। और फिर पाँच से लगाएंगे, पाँच दूना दस और पाँच पच्चीस, पाँच से लगाने का मतलब पाँच से भाग देना, और फिर पाँच से लगाएंगे तो पाँच पच्चीस, मतलब पाँच आ गया सर पाँच बार, यानी कि इसको लिख सकते हैं पाँच गुने पाँच गुने पाँच गुने पाँच और गुने पाँच, और इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं पाँच का पावर पाँच। तो हम देख पा रहे हैं कि इसका जो अभाज्य गुणनखंड है उसमें केवल केवल पाँच दिख रहा है। तो याद रखिएगा कि Q यानी कि बट्टा के नीचे वाला यानी कि हर का जो अभाज्य गुणनखंड होगा, अगर उसमें केवल पाँच दिखे तो भी शांत, केवल दो दिखे तो भी शांत, और दो और पाँच दोनों दिखे तो भी शांत, और दो और पाँच को छोड़ करके हर के अभाज्य गुणनखंड में अगर कोई भी संख्या आ जाए, जैसे तीन, जैसे कि आपका मान लीजिए कि सात, जैसे कि आप ग्यारह, तो ये सब भी उस टाइम पर हो जाएंगे अशांत। तो ये क्या हो गया भाई साहब, पहला पहला हो गया शांत। क्यों शांत हुआ सो आप लोग समझ पाए होंगे। इसके दूसरे क्वेश्चन को हम यहीं पे निपटा देते हैं। तो आइए दूसरा क्वेश्चन पर हम लोग करते हैं फोकस। दूसरा क्वेश्चन है सत्रह बट्टा आठ, सत्रह बट्टा आठ। अब इसका चेक करना है कि ये शांत है कि अशांत आवर्ती है। बातों को समझिए, ऊपर वाला से हमें कोई मतलब नहीं होता है, हमें मतलब होता है हर से, यानी कि जो क्यू है उससे, यानी कि बट्टा के नीचे वाला से। लेकिन ये एक बात जरूर याद रखिएगा कि ऊपर और नीचे में कुछ कटने वाला हो तो उसे काट लेंगे, लेकिन सत्रह और आठ में तो कुछ नहीं कटने वाला है। तो हम डायरेक्ट क्या करेंगे, आठ का अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे, यानी कि आठ के चेक, आठ को चेक करेंगे कि इसके अभाज्य गुणनखंड में क्या है। तो आप सभी जानते हैं कि दो से लगाएंगे तो ये चार होगा, फिर दो से लगाएंगे तो दो दूना चार होगा, यानी कि आठ को लिख सकते हैं दो गुने दो गुने दो, और दो का पावर तीन भी आप लिख सकते हैं। तो याद रखिएगा कि पावर से कोई मतलब नहीं है, पावर में कुछ भी हो जाए उससे कोई मतलब नहीं है। हमें गुणनखंड क्या मिल रहा है, केवल दो मिल रहा है। तो केवल पाँच था तो भी शांत, और केवल दो आया तो भी क्या होगा सर जी, शांत होगा। अब बात करेंगे हम लोग तीसरे क्वेश्चन पैंसठ बट्टा चार सौ पचपन के बारे में। तो आइए हम तीसरा क्वेश्चन पैंसठ बट्टा चार सौ पचपन को चेक करते हैं। पैंसठ बट्टा 455 को क्या करेंगे सर, हम चेक करेंगे। अगर कुछ कटने वाला होगा तो हम इसे पहले काटेंगे और फिर इसे क्या करेंगे, चेक करने की कोशिश करेंगे। तो देखिए पैंसठ में भी पाँच से भाग लगेगा और 455 में भी पाँच से भाग लग जाएगा। तो जो भाग लग जाएगा तो उसको लगा ही दीजिए, सोचना नहीं है। देखिए पाँच से अगर पैंसठ को भाग दीजिएगा तो पाँच का पाँच, पाँच या पंद्रह, यानी कि तेरह पंचे पैंसठ, और पाँच को इससे इस पाँच से इसमें भाग दीजिएगा तो पाँच नमा पैंतालीस, ठीक, और पाँच का पाँच यानी कि तेरह बट्टा इक्यानवे, तेरह बट्टा क्या मिला सर जी, इक्यानवे। अब तेरह बट्टा इक्यानवे के बारे में आप सोचेंगे, न कि पैंसठ बट्टा चार सौ पचपन के बारे में सोचेंगे। हमने आपको पहले ही बता रखा है कि ऊपर नीचे चेक करेंगे। क्या चेक करेंगे, ऊपर नीचे चेक करेंगे कि कौन जो है, हाँ ये मतलब ऊपर नीचे हम लोग चेक करेंगे और देखेंगे कि कोई कटने वाला तो नहीं है। कटने वाला होगा तो इसी तरह से पहले काट लेंगे, तब हम उसके बारे में सोचेंगे। तो अब आप तेरह बट्टा इक्यानवे के बारे में सोचिए। और एक चीज़ आप ये भी देख सकते हैं, तेरह से इक्यानवे को काट भी सकते हैं, और पाँच नमा पैंतालीस और पाँच एक का पाँच, बिल्कुल ठीक है। कैसे काट सकते हैं तेरह को इक्यानवे से, तो तेरह सत्ते इक्यानवे, तेरह सत्ते क्या होगा सर जी, इक्यानवे, तेरह का तेरह और तेरह सत्ते इक्यानवे, यानी कि एक बट्टा सात हो गया। अब आप तेरह बट्टा इक्यानवे के बारे में भी नहीं सोचेंगे, एक बट्टा सात के बारे में सोचेंगे। किसके बारे में सोचेंगे साहेब, सात बट्टा इक्यानवे के बारे में सोचेंगे। तो आइए हम लोग सोचते हैं, सीखते हैं, समझते हैं और देखते हैं कि आखिर ये क्या होगा, क्या चीज़ें यहाँ पर आपको क्या जो है करना है। एक मिनट रुकिए, तो चौंसठ था कि पैंसठ था ये हमें कंफर्म करने दीजिए, क्योंकि हल्का इसमें है कन्फ्यूजन। ओहो, ये तो चौंसठ बट्टा चार सौ पचपन है भाई, चौंसठ बट्टा चार सौ पचपन है, तब तो होगा दिक्कत। ठीक, तो एक काम कीजिए, अगर चौंसठ बट्टा चार सौ पचपन है तो हमें तो फिर इसको ठीक करना होगा। ठीक, चलो कर लेते, ठीक ठीक कर ही लेते हैं, सोचने वाली क्या बात है। आ जाओ चौंसठ बट्टा चार सौ पचपन है, देखो हल्का मिस्टेक जो करेंगे तो आप इसी तरह के समस्या में फंसेंगे, इसीलिए मैं सोच भी रहा था कि कैसे कैसे जा रहा है ये। हाँ मतलब आपने ये एक कंसेप्ट भी सीख लिया कि अगर ऐसा होगा तो कैसा होगा, तो कोई दिक्कत वाली बात तो है नहीं, गलत तो हम लोगों ने सीखा नहीं है, बस हम लोग केवल गलत ही उतार लिए। तो अगर ऐसा क्वेश्चन आएगा तो आप कर सकते हैं। अभी हमें चौंसठ बट्टा चार सौ पचपन लेकर के काम करना है, चलो हम कर ही लेते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखो ये रहा भाई साहब आपका चौंसठ, कितना रहा, चौंसठ रहा। और जब चौंसठ है ना तो कटने की कोई नाम ही नहीं लेगा, ऊपर चौंसठ का चौंसठ ही रहेगा, नीचे चार सौ पचपन ही रहेगा। ठीक, तो अब चार सौ पचपन का किसका, तो चार सौ पचपन का अभाज्य गुणनखंड निकालिए और देखिए कि क्या होगा। तो हम अगर 455 का अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं तो क्या होगा देखिएगा। आप सर आप पाँच से लगा लीजिए, ठीक। पाँच से लगाएंगे तो पाँच नमा पैंतालीस और पाँच का पाँच यानी कि इक्यानवे मिला। फिर आप इसमें लगा सकते हैं सात से, क्योंकि तेरह सत्ते इक्यानवे, सात से लगाएंगे तो तेरह सत्ते इक्यानवे, यानी कि हम इसे लिख सकते हैं पाँच गुने सात गुने तेरह, जो कि भाई साहब गलत चीज़ें मिल गया हमें। हम बोले थे कि अभाज्य गुणनखंड में दो और पाँच ही रहेगा, यानी कि दो का पावर एम गुने पाँच का पावर एन के रूप का होना चाहिए, क्यों? लेकिन यहाँ पर तो सर पाँच है लेकिन तेरह और सात भी है, तो इसीलिए यह क्या होगा, अशांत होगा। क्या होगा सर जी, अशांत होगा। जब कभी भी अभाज्य गुणनखंड में जो है पाँच और दो को छोड़ के कुछ भी आए तो वो हमेशा अशांत ही कहलाएगा। अब बढ़िए आगे और चौथा नंबर क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। एक एक क्वेश्चन मैं आपको इसीलिए बता रहा हूं ताकि कुछ भी दिक्कत नहीं बचे, कमजोर से कमजोर बच्चे भी पढ़ सके। चौथा है पंद्रह बट्टा सोलह सौ। तो आइए हम लोग जो है पंद्रह बट्टा सोलह सौ को चेक करते हैं कि आखिर इसमें क्या होगा। यहाँ पर आप कुछ देख पा रहे होंगे कि ये कट सकता है। पाँच से भाग देंगे तो पाँच तिया पंद्रह और पाँच से इसको भाग देंगे तो ये भी कट सकता है। पाँच तिया पंद्रह, सोलह में से पंद्रह गया एक, एक पर ये जीरो आएगा तो हो जाएगा फिर दस, और पाँच दूना दस और ये जीरो उतार लेंगे, यानी कि तीन सौ बीस। तीन सौ बीस पंचे तीन पंचे पंद्रह और बीस पंचे सौ, तो ये सोलह सौ हो जाएगा। यानी कि अब जो आपको सोचना है वो तीन बट्टे किसको, तो तीन सौ बीस को सोचना है। तीन बट्टे तीन सौ बीस शांत है कि शांत नहीं है, इसके बारे में सोचना है, ठीक। तो आइए सोचने सीखने समझने की कोशिश करते हैं। इसमें हम्म बिल्कुल ठीक ही जा रहा है, तो करने की कोशिश करो। आपको क्या करना होगा सर, आपको तो करना होगा 320 का अभाज्य गुणनखंड निकालना होगा। तो निकाल करके देखिए, 320 का अभाज्य गुणनखंड निकाल के देखिए। आप अगर इसमें दो से लगाएंगे तो बिल्कुल ठीक है, सोलह दूना बत्तीस, एक सौ साठ दूना होगा तीन सौ बीस। फिर दो से लगाएंगे तो अस्सी दूना एक सौ साठ, फिर दो से लगाएंगे तो सर चालीस होगा, फिर दो से लगाएंगे तो सर बीस होगा, और फिर दो से लगाएंगे तो सर दस होगा, और फिर दो से लगा दीजिए तो सर पाँच होगा। यानी कि कितनी बार हो गया सर, यहाँ पर दो आया, दो दो चार, दो छः और एक पाँच। देखिए मेरे काम का चीज़ यही था। आपने देखा कि दो आ रहा है यहाँ पर, तीन और तीन छः बार, यानी कि इसको लिख सकते हैं दो का पावर छः और गुने पाँच का पावर एक। पाँच का पावर क्या लिख सकते हैं, एक लिख सकते हैं। अब गौर से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इसमें इसके गुणनखंड में दो और पाँच ही दिख रहा है, इसका मतलब है कि ये शांत होगा। कैसा होगा सर जी? ये शांत होगा। समझ में आ गया चीजें? चलिए अब बढ़ते हैं आगे और आगे के चीज़ों को समझेंगे। अब आप अगला पांचवा नंबर क्वेश्चन को सोचिए कि क्या होगा। पाँच नंबर क्वेश्चन को देखेंगे तो आपको पता चलेगा उनतीस बट्टा तीन सौ तैंतालीस। तो देखिए उनतीस बट्टा तीन सौ तैंतालीस क्या होगा। यहाँ पर हम बात करने जा रहे हैं पाँचवें नंबर क्वेश्चन की, जो कि है उनतीस बट्टा तीन सौ तैंतालीस। उनतीस बट्टा तीन सौ तैंतालीस, तीन सौ तैंतालीस के अगर बारे में बोला जाए तो ये तो सीधा सात का क्यू है। किसका क्यू है? सात का क्यू। यानी कि अगर आप तीन सौ तैंतालीस का अभाज्य गुणनखंड निकालने के लिए जाएंगे तो सात से लगाएंगे, सात चौक अट्ठाईस, सात, सात चौक अट्ठाईस से लगाएंगे और आप चौंतीस में से अट्ठाईस घटाएंगे तो छः मिलेगा, छः पर तीन जाएगा तो तिरसठ और सात नमा तिरसठ, सात नमा तिरसठ और फिर सात से लगा देंगे सात सत्ते उनचास, यानी कि तीन सौ तैंतालीस है भाई साहब, सैंतालीस मैंने क्यों लिख दिया, तीन सौ तैंतालीस, तीन सौ तैंतालीस को लिख सकते हैं सात गुने सात गुने सात और इसी को आप लिख सकते हैं कि सात का पावर तीन। तो भाई साहब ये तो अशांत होगा ना, क्योंकि दो और पाँच तो दिख ही नहीं रहा है, ठीक, और तो ये अशांत होगा। क्या होगा? अशांत आवर्ती होगा। अगर आप अशांत में लिख दिए तो कोई दिक्कत वाली बातें नहीं आएगी, ठीक। अब ये तो हमने देख लिया सर पांच क्वेश्चन। छठे क्वेश्चन के बारे में सोचते हैं। छठा क्वेश्चन क्या है? छठा क्वेश्चन है आपका तेईस बट्टे दो का पावर तीन और पाँच का पावर दो। तो देखिए सोचिए, आप जरा सोचो प्यारे इस क्वेश्चन के बारे में क्या सोचो दे, सो देखिए यहाँ पर जो आपका क्वेश्चन है छः नंबर वो है भाई तेईस बट्टे, तेईस बट्टे कितना, एक बार और देख लेते हैं, आ, इधर तेईस बट्टे दो का पावर तीन, पाँच का पावर दो, दो का पावर है तीन और इंटू पाँच का पावर दो है। तो ये शांत होगा कि अशांत? तो सर इसमें तो डायरेक्ट दिख रहा है, इसमें तो बनाने की भी जरूरत नहीं है, इसमें तो अभाज्य गुणनखंड पहले से निकाल के दे रखा है। ये शांत ही होगा। कैसा होगा? ये शांत होगा। क्यों शांत होगा? क्योंकि क्यू ऑलरेडी यानी कि पहले से ही दो और पाँच के गुणनखंड के रूप में है, यानी कि इसका गुणनखंड पहले से ही दो और पाँच है। क्या है? दो और पाँच है। समझ में आ गया चीजें। इसके बाद अब हम करेंगे इसका सातवां नंबर क्वेश्चन का जो है ऑपरेशन। सातवां नंबर क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? एक सौ उनतीस बट्टे दो का पावर दो, पाँच का पावर सात और सात का पावर पाँच, ठीक। एक सौ उनतीस बट्टे में क्या है सर? तो बट्टे में है, यहाँ पर देखेंगे दो का पावर कितना, दो, पाँच का पावर सात, दो का पावर दो है, पाँच का पावर सात है और सात का पावर पाँच है। अब ये यानी कि इसके बारे में आपको पूछा जा रहा है कि ये शांत होगा कि अशांत होगा। तो सिंपल फंडा है। क्या फंडा सिंपल है? सो देखिए, फंडा सिंपल ये है कि अगर नीचे में गौर से देखेंगे, यानी कि हर को, यानी कि क्यू को गौर से देखेंगे तो यहाँ तक तो ठीक था, दो गुने पाँच, लेकिन कबाब में हड्डी कौन बन गया, ये सात बन गया। अगर सात नहीं होता तब तो शांत होता, ये सात नहीं होता तो शांत होता, क्योंकि हम बता रखे हैं कि दो गुने पाँच के रूप का होना चाहिए अभाज्य गुणनखंड क्यू का, लेकिन सात आ गया बीच में, तो दो और पाँच था तो शांत होता, लेकिन सात आ गया तो इसीलिए ये क्या होगा सर, अशांत होगा। क्या होगा, अशांत होगा। कुछ समझ में आया। अब देखिए आठ नंबर क्वेश्चन को, आठ नंबर क्वेश्चन है छः बट्टा पंद्रह। कई बार बच्चे यहाँ पर गलती कर लेते हैं, आप नहीं करेंगे। देखिएगा छः बट्टे पंद्रह के बारे में, छः बट्टा पंद्रह है यहाँ पर। अगर कोई बच्चा धरफर में इस क्वेश्चन को अगर छोटा समझेंगे, इस क्वेश्चन को अगर हल्का में ले लिया आपने, तो आप क्या करेंगे, बहुत ज्ञाता समझेंगे आपको अपने आप को, और पंद्रह का ढाई दबन निकाल देंगे गुणनखंड और बोलेंगे तीन पंचे पंद्रह, यानी कि तीन गुने पाँच, तो अशांत लिख देंगे। क्या लिख देंगे आप, इसको लिख देंगे अशांत। लेकिन आपको इतना जल्दबाजी नहीं करना है, आपको इतना जल्दबाजी नहीं करना है। देखिए इसका हकीकत क्या है और सच्चाई क्या है, और ये क्वेश्चन कई बार आपके एग्जाम में इसी खासियत के वजह से पूछे जा चुके हैं। इसका जो खासियत है, इसी के खासियत के वजह से ये क्वेश्चन कई बार आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। हमने आपको बताया था भाई साहब, क्या बताया था कि अगर ऊपर नीचे कुछ कटने वाला होगा तो काट लेंगे, सर कट तो रहा है। तीन से छः को भाग देंगे तो तीन दूना छः, और तीन से पंद्रह को भाग देंगे तो तीन पंचे पंद्रह, यानी कि अब हकीकत में तो ये दो बट्टा पाँच है, और पाँच का तो कोई गुणनखंड होगा नहीं, और ये इसको हम पाँच का पावर एक लिख सकते हैं, तो इसका मतलब ये तो सर शांत है, क्योंकि नीचे तो केवल पाँच दिख रहा है, बट्टा के नीचे क्या दिख रहा है, पाँच दिख रहा है। तो समझ में आ गया, इस तरह का धरफरी आपको नहीं करना है। आगे बढ़िए, और दूसरा है पैंतीस बट्टा पचास। क्या है सर जी, पैंतीस बट्टा पचास है। तो पैंतीस बट्टा पचास क्या होगा, देख ही लो, यहाँ पर बना ही देते हैं नौ नंबर क्वेश्चन को, जो कि है पैंतीस बट्टा पचास कितना है, तो ये है पैंतीस बट्टा पचास। ये ऑब्जेक्टिव में आएगा, ये सब क्वेश्चन कैस, किस टाइप में आएगा, ऑब्जेक्टिव में। तो देखिए पैंतीस बट्टा पचास क्या है, यहाँ पर जो पहले कटने वाला उसको काटेंगे, पाँच से पैंतीस को भाग देंगे तो पाँच सत्ते पैंतीस, और पाँच से पचास को भाग देंगे तो पाँच दहे पचास। क्या होगा सर, ये पाँच दहे पचास होगा। आपको मिला क्या, आपको मिला सर सात बट्टे दस। ऊपर वाले को तो अब देखना नहीं है, हमें मतलब होता है नीचे वाले से, हमें मतलब किससे होता है, नीचे वाले से। तो आइए अब दस जो है ना, ये जो आप देख पा रहे हैं दस, इस दस को लिख सकते हैं दो गुने पाँच, इसके अलावा आप इसे कुछ भी नहीं लिख सकते हैं। तो इसके यानी कि दस के अभाज्य गुणनखंड में दो और पाँच दिख रहा है, इसीलिए ये क्या होगा सर, ये शांत होगा। इसके बाद लास्ट एक क्वेश्चन बच जाता है, उसको क्यों छोड़े हम, सतहत्तर बट्टा दो सौ दस।
आइए चेक करते हैं सतहत्तर बट्टा दो सौ दस को। आपका दस नंबर जो क्वेश्चन है वो है सतहत्तर बट्टा दो सौ दस। सतहत्तर बट्टा कितना है सर? दो सौ दस है। इसको चेक करके हम लोग देखेंगे कि इसका क्या सॉल्यूशन आ रहा है। भाई सतहत्तर बट्टा दो सौ दस ऊपर में नीचे तो कटेगा नहीं, तो सीधा हम दो सौ दस का अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे। तो दो सौ दस का अभाज्य गुणनखंड निकालने के लिए जाइएगा तो दो से दीजिएगा दो एका दो और दो पंचे दस, यानी कि एक सौ पाँच दुना दो सौ दस। फिर आप इसमें लगा लीजिए तीन से, तो आराम से काम चलेगा। तीन तिया नौ और तीन पंचे पंद्रह, तीन से एक सौ पाँच में भाग दीजिएगा तो मिलेगा आपको पैंतीस। कितना मिलेगा साहेब? पैंतीस मिलेगा। अब फिर आप इसमें लगा लीजिए तीन से तो नहीं लगेगा, पाँच से लग सकता है, तो पाँच सत्ते पैंतीस। ओवरऑल देखा जाए तो दो गुने तीन गुने पाँच गुने सात, लो भाई साहब, दो गुने तीन गुने पाँच और गुने सात, लो दो और पाँच अगर रहता केवल तब तो शांत होता, लेकिन दो और पाँच के साथ तीन और सात भी आ गया। दो और पाँच के साथ अगर कोई भी तीसरा संख्या आ जाएगा तो उस स्थिति में अशांत होगा। क्या होगा सर? अशांत होगा, अशांत होगा। समझ में आ गया? अशांत आपके क्या हो जाएंगे, ये आंसर हो जाएंगे। तो इस तरह से हम आशा करते हैं कि ये क्वेश्चन आपको आराम से समझ में आया होगा। अब हम लोग बढ़ते हैं आगे और अगले क्वेश्चन को देखते हैं। जनरली ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में एक पूछा जाता है, तो इसको समझने की कोशिश कीजिएगा। क्वेश्चन है कि ऊपर दिए गए प्रश्न में, यानी कि प्रश्न नंबर एक में, उन परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार को लिखिए जो शांत हैं। एक नंबर क्वेश्चन में एक से लेकर के दस क्वेश्चन हैं, तो इस दस में कुछ शांत था, कुछ अशांत था। तो आपको क्या करना है, जो शांत था, क्या था, जो शांत था उसका दशमलव प्रसार लिखना है, उसका दशमलव प्रसार लिखना है। तो आइए सबसे पहले तो हम देखेंगे कि कौन-कौन शांत था, ठीक। तो आइए देख लेते हैं कौन-कौन शांत था। तो सबसे पहला है तेरह बट्टा इकतीस सौ पच्चीस। तो तेरह बट्टा इकतीस सौ पच्चीस है ना भाई साहब, यही शांत था। तेरह बट्टा एक सौ इकतीस सौ पच्चीस पहला शांत था। तो तेरह बट्टा इकतीस सौ पच्चीस को लिखिए। यहाँ पर हम पहला के बारे में बात करेंगे जो था तेरह बट्टा इकतीस सौ पच्चीस, इकतीस सौ पच्चीस था। इसको दशमलव के रूप में कैसे लिखेंगे, यानी कि इसका दशमलव प्रसार, दशमलव प्रसार कैसे लिखेंगे। तो इसका दशमलव प्रसार लिखने के लिए, यानी कि इसको दशमलव में बदलने के लिए एक ही फंडा है, भाग देना। क्या करना, भाग देना। आप तेरह को इकतीस सौ पच्चीस से भाग देंगे, तेरह को इकतीस से पच्चीस से क्या करेंगे, भाग देंगे। तो आइए हम लोग तेरह को इकतीस सौ पच्चीस से भाग देते हैं। तो इकतीस सौ पच्चीस से अगर आप तेरह को भाग देने जाएंगे तो भाई साहब ये बहुत बड़ी संख्या और ये बहुत छोटी संख्या। तो आपको गुरुजी ने बताया होगा बचपन में भाग सीखते टाइम कि अगर छोटे संख्या में बड़ी संख्या से भाग देना पड़े तो दशमलव जीरो दशमलव लेकर के आप एक जीरो उतार लेना और फिर देखना कि ये संख्या जिससे भाग दे रहे हैं उससे बड़ी हुई कि नहीं हुई। तो सर हम जीरो दशमलव डाल करके एक ही जीरो डाल सकते हैं, तो एक जीरो डालने से तो सर ये बड़ी हुई नहीं, तो एक जीरो और डालेंगे, लेकिन वहाँ पर एक जीरो डालने से पहले एक जीरो हम यहाँ पर डालेंगे और फिर यहाँ पर एक जीरो डालेंगे। क्या अब ठीक हुआ? सर अभी भी ठीक नहीं हुआ, ये इकतीस सौ और ये तेरह सौ, मतलब एक जीरो और डालना होगा, तो उससे पहले एक जीरो यहाँ डालेंगे और तब एक जीरो यहाँ डालेंगे। अब ये हो गया सर जी तेरह हज़ार और ये तीन हज़ार ही हैं, ये कितना है? तीन हज़ार ही है। अब तेरह हज़ार को तीन हज़ार से भाग देना है, सोचिए कि कितना से लगाना चाहिए आपको। वैसे आ, तीन पंचे पंद्रह हो जाएगा, तीन चौके बारह, हमें चार से ही लगाना चाहिए। कितना से लगाना चाहिए? चार से। चार से लगाने का मतलब है कि चार से आप इकतीस सौ पच्चीस को गुना करके यहाँ पर लिखेंगे, बिल्कुल सही बोल रहे हैं सर। तो चार से इस पाँच को गुना करेंगे तो चार पंचे बीस, चार पंचे बीस का जीरो हासिल दो, फिर चार दूना आठ और दो दस का जीरो हासिल इस बार एक, चार एक का चार और हासिल एक कितना, तो चार एक पाँच, फिर चार तिया बारह, चार तिया बारह। अब घटाइए, ये दस, ये जीरो में से जीरो गया तो जीरो, फिर जीरो में से जीरो गया तो जीरो, और ये बचा दस, इधर से एक हासिल लेंगे तो दस होगा, तो इस दस में से पाँच घटाएंगे तो ये होगा पाँच, और ये बारह में से बारह हो जाएगा भाई साहब कैंसिल। फिर आपको तो पाँच सौ मिल गया भाई, क्या करें हम, तो दशमलव आप डाले हुए हैं ना, तो एक जीरो उतार सकते हैं, तो उतार लिया एक जीरो हमने। अब ये हो गया पाँच हज़ार, ये हो गया इकतीस सौ पच्चीस, ठीक। तो आइए हम अब सोचते हैं कि कितना से लगाना चाहिए। तो सीधी सी बात है, ये पाँच हज़ार और ये तीन हज़ार, ये कितना हज़ार, सॉरी एक मिनट रुको भाई साहब, इकतीस सौ पच्चीस तो है, लेकिन क्या है, ये जीरो था, ये जीरो था, पाँच में से ये पाँच गया, वो भी ठीक, बिल्कुल ठीक। आपको तो यहाँ पर एक से लगाना पड़ेगा, कितना से लगाना पड़ेगा, छः पंच छत्तीस अठारह, वो बिल्कुल ठीक है, तीन हज़ार और ये पाँच हज़ार। एक मिनट रुक जाओ, हल्का हमें चेक करने दो, एक मिनट टाइम आप मुझे क्या करो भाई दे दो, ठीक, एक मिनट टाइम दे दो, देखते हैं।
हाँ, तेरह हजार पाँच सौ में से घटाएंगे तो पाँच सौ तो बिल्कुल ठीक आ रहा है। भाग आपको सही होना चाहिए, हम नहीं चाहते हैं कि आपका भाग क्या हो जाए, गलत हो जाए। चलो देखते हैं, एक मिनट वेट करो। आ, बिल्कुल ठीक, एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट रुक जाओ भाई, वेट वेट अ मिनट, अरे हटो भाई। हम्म देखिए क्या करना है आपको, सो समझिएगा। आपको भाग देना था तेरह में, किसमें, तो तेरह में भाग देना था आपको इकतीस सौ पच्चीस से, इकतीस सौ पच्चीस से भाग देना था। बिल्कुल सही जा रहे हैं हम लोग, बिल्कुल सही जा रहे हैं, कोई गलती वाली बातें नहीं है। आओ फिर चलते हैं आगे। मतलब अब है, अब भी आप देख सकते हैं कि पाँच हज़ार और ये तीन हज़ार, तो यहाँ पर एक से लगाना होगा। तो फिर सर यहाँ पर लिखना होगा एक से गुना करने का मतलब सेम टू सेम। तो आप एक से इकतीस सौ पच्चीस को भाग दीजिए, इकतीस सौ पच्चीस को गुना कीजिएगा तो इकतीस सौ पच्चीस, ये दस में से पाँच गया तो पाँच, ये बचा नौ में से दो, नौ में से ये दो घटाएंगे तो मिलेगा सात, और ये सर नौ था, नौ में से एक घटाएंगे तो मिलेगा आठ, और ये सर चार था, चार में से तीन घटाएंगे तो एक मिलेगा, और फिर ये अट्ठारह सौ पचहत्तर है ना, दशमलव डाले हैं पहले से, एक जीरो तो ले ही सकते हैं। अब सोचो कि कितना से लगाना चाहिए, अब सोचो मेरे प्यारे साथियों कि कितना से लगाना चाहिए। देखिए ये तीन हज़ार और ये अट्ठारह हज़ार, तो तीन छक्के अठारह, तो छः से लगा दो, सोचो सोचो कुछ मत, छः से लगा दो सीधा। तो चलिए छः से लगा देते हैं, छः से लगाते हैं, सोचते हैं, देखते हैं कि क्या होगा। छः से गुना कीजिए तो छः पंचे तीस का जीरो हासिल तीन, छः दूना बारह और तीन पंद्रह का पाँच हासिल इस बार एक, छः एक का छः और हासिल एक सात, और छत्तीस अट्ठारह। लो भाई साहब पूरा का पूरा ही कट गया, पूरा का पूरा ही कट गया, पूरा का पूरा ही कट गया। तो क्या हुआ, यहाँ पर आपको दशमलव प्रसार मिल गया। आपको क्या हो गया, दशमलव प्रसार क्या हो गया, मिल गया। ये वाला ही कहलाएगा इसका दशमलव प्रसार, जीरो दशमलव जीरो जीरो चार एक छः होगा इसका आंसर। इसी तरीका से आपको आगे के सभी क्वेश्चन को बनाना है। कैसे बनाना है देख लीजिए, ये ये भाग तो आप सीखे होंगे सिक्स फाइव में, तो ये भाग मैंने एक करके आपको दिखा दिया। अब यही काम आपको किस किस के लिए करना है वो मैं बता देता हूँ। आपने देखा था कि पहला शांत था और भाई दूसरा भी शांत है, तो दूसरा के लिए भी आपको काम करना है, सत्रह को आठ से भाग देना है। दूसरा में आप सत्रह को आठ से भाग दीजिएगा। तीसरा नहीं है शांत, चौथा शांत है तो चौथा में आप पंद्रह को सोलह सौ से भाग दीजिएगा। पांचवा अशांत है तो उसको नहीं करना है आपको। छठा शांत है तो छठा में क्या करेंगे, तेईस को दो के पावर तीन गुने, इसको मैं बना ही देता हूँ, रुक जाओ, इसको बना ही देता हूँ छठा नंबर क्वेश्चन को।
तेईस बट्टा दो के पावर तीन गुने पाँच का पावर दो। तो आइए हम इसको बना ही देते हैं। क्या था भाई साहब, जो छठा नंबर क्वेश्चन था वो था तेईस बट्टा दो का पावर तीन और गुने में था आपका पाँच का पावर दो, पाँच का पावर दो। तो इसको सॉल्व कीजिए, देखिए कि क्या होगा नहीं होगा। सर इसको जब आप सॉल्व कीजिएगा ना तो क्या मिलेगा, देखिए ऊपर तो तेईस है और नीचे क्या है, दो का पावर तीन है, दो का पावर तीन यानी कि दो गुने दो गुने दो और फिर पाँच का पावर दो है यानी कि पाँच गुने पाँच। अब करो भाई साहब आगे की काम, बट्टे ऊपर तो ठीक है, दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ पंचे चालीस और चालीस पंचे चार पंचे बीस, चार पंचे बीस का मतलब हो गया सर जी यहाँ पर और दो सौ, कितना हो गया दो सौ। ऐसे भी सोच सकते हैं पच्चीस, पाँच पच्चीस और पच्चीस अट्ठे दो सौ, यानी कि आपको तेईस को भाग देना होगा दो सौ से, तेईस को दो सौ से भाग देना होगा। तो तेईस को दो सौ से भाग देना होगा, मैं आपको कैलकुलेटर से भाग दे करके दिखा देता हूँ ताकि टाइम ना लगे, कम टाइम में आप बना पाए। आप आपको तेईस को भाग देना है दो सौ से, तो तेईस को जैसे दो सौ से भाग दीजिएगा ना तो आपको भागफल मिलेगा जीरो दशमलव एक एक पाँच। आप घर पे बैठ के भाग दीजिएगा इसको, ठीक। यानी कि तेईस बट्टा दो सौ को हम लिख सकते हैं जीरो दशमलव एक एक पाँच। इस तरीका से ये आपका दशमलव प्रसार हो गया। ये वाला क्या हो गया, दशमलव प्रसार। तो किसी भी बट्टा वाली संख्या का दशमलव प्रसार भाग दे करके निकालते हैं। तो अब आपको जो जो इसमें शांत दिखे, इसमें जो जो शांत दिखे उस सभी को भाग दे करके आप क्या कीजिए, निकालिए, ठीक। अब हम बढ़ते हैं आगे, जो कि ये बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। देख लेते हैं कि आखिर इस क्वेश्चन में आपको क्या पूछा जा रहा है और आपको क्या बनाने के लिए बोला गया था, ठीक। चलिए सीखते हैं, समझते हैं। देखिएगा यहाँ पर सिंपल सी बात है, बोला गया कि कुछ वास्तविक संख्याओं के दशमलव प्रसार नीचे दिए गए हैं। सही बात, कुछ संख्या आपको दिया गया है। प्रत्येक स्थिति के लिए आपको निर्धारित कीजिए कि यह संख्या परिमेय है या नहीं। मतलब सिंपल सा आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन परिमेय है और कौन अपरिमेय है, कौन परिमेय है और कौन अपरिमेय है। बस इतना ही आपके काम का चीज है, बाकी इसमें कुछ भी आपके काम का चीज नहीं है। तो अगर बात करें पहला के बारे में, पहला संख्या के बारे में बात करेंगे तो देखिए हम आपको बोले थे कि शांत दशमलव प्रसार जो होता है वो परिमेय होता है। तो पहला देखिए शांत दशमलव प्रसार है तो ये हो जाएगा परिमेय। पहला क्या हो जाएगा, परिमेय हो जाएगा। अगर बात करेंगे दूसरा के बारे में तो दूसरा अशांत दशमलव प्रसार है, क्योंकि देख सकते हैं कि लास्ट में डॉट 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 है, तो अशांत वाला होगा अपरिमेय। क्या होगा, अपरिमेय, ठीक।
और तीसरा का देख लीजिए क्या हाल है। तीसरा में हमने आपको बता रखा है पहले से ही कि जो रेखीय कोष्ठ वाली संख्या होगी ना, यानी कि रेकरिंग वाली जो संख्या होगी वो होगी परिमेय। वो क्या होगी? परिमेय होगी, क्योंकि इसे भी हम बट्टा के रूप में लिख पाते हैं। तो आपने देख लिया कि कौन-कौन परिमेय है और कौन-कौन अपरिमेय है। इस तरह से चैप्टर नंबर एक आज आपका पूरा कंप्लीट हो गया और फिर हम लोग अगले क्लास में चैप्टर नंबर दो शुरू करेंगे। आशा करते हैं कि आज के सारे के सारे चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। Thank you so much. मिलेंगे हम लोग फिर अगले क्लास में। Good bye, take care.